शुगर यानी diabetes. आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिन्हें मीठा बहुत पसंद होगा और आप बहुत मज़े से मीठा खाते भी होंगे। कई बार तो इतनी हद हो जाती होगी कि आप बहुत ज़्यादा ही मीठा कंज्यूम कर लेते होंगे और आपको ये लगता होगा कि इससे क्या होगा, आप तो यंग हैं या फिर आप बहुत ज़्यादा वर्किंग करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, या आपकी दिनचर्या ऐसी है कि आप इसे कंज्यूम कर सकते हैं। आप में से बहुत से लोग ऐसे भी होंगे जिनके घर में हिस्ट्री होगी diabetes की, हाई शुगर की, पर आप ध्यान नहीं देते इसके ऊपर और आपकी शुगर बढ़ती चली जाती है। तो ऐसे कौन से साइंस हो सकते हैं जिससे आपको ये मालूम पड़ेगा कि आपकी blood sugar बढ़ रही है, खासकर ऐसे नाइट साइंस, यानी रात में ऐसे कौन से आपको सिम्टम्स दिखेंगे जिनसे आप मालूम कर सकते हैं कि हाँ आपको शुगर हो रही है, आप या तो आपकी diabetic स्टेज में आ रहे हैं या आपको diabetes हो चुकी है। मैं ये दावे के साथ कहता हूँ कि आप जानना चाहते ही होंगे इसके बारे में, क्योंकि ऐसे साइंस हैं जिनसे आप तुरंत पता लगा सकते हैं कि कहीं आपको शुगर तो नहीं हो रही है, और आपको डॉक्टर से मिलकर कंसल्ट करके इस बारे में प्रॉपर एक स्टेप उठाना चाहिए, अपनी डाइट कंट्रोल करनी चाहिए, एक्सरसाइज करनी चाहिए या फिर मेडिकेशन लेनी चाहिए, आप उचित कदम उठा सकें। इसलिए आज हम लाए हैं ये टॉपिक कि ऐसे कौन से साइंस हैं जिन्हें जानकर आप ये मालूम कर सकते हैं कि आपको शुगर हो रही है, खासकर रात के साइंस। तो बने रहिए इस वीडियो के अंत तक, ध्यान से इस वीडियो को देखिए, बहुत काम की होने वाली है ये वीडियो, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है। आपके या ऐसे बहुत सारे लोगों के काम आ सकती है जिनकी शुगर बढ़ रही है। तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए, जिससे जल्द से जल्द इस चैनल के एक मिलियन सब्सक्राइबर्स हो सकें। मैं हूं आपका physiotherapist nutritionist doctor Abhinav Chaturvedi, rooprani health care Agra से। सबसे पहला जो साइन है जिससे आप मालूम कर सकते हैं कहीं आपको diabetes तो नहीं हो रही है, रात में कई बार यूरिनेशन के लिए उठना और वॉशरूम विजिट करके आना। एक्चुअल में क्या होता है, जब भी आपके ब्लड स्ट्रीम में शुगर बढ़ेगी तो आपकी किडनी का काम है उसे फिल्टर करके वेस्ट की तरह एक्सक्रीट करना। अब जब आप ज़्यादा मीठा खाएंगे तो आपकी शुगर बढ़ रही है ब्लड स्ट्रीम में, जिससे कि किडनी उसे फिल्टर कर रही है, आपको यूरिन ज़्यादा आ रही है। तो ये जाहिर सी बात है कि जब आप सो जाएंगे तब भी आपको बार बार यूरिनेशन के लिए जाना पड़ेगा वॉशरूम तक, क्योंकि आपका ब्लैडर बार बार फुल होने लगेगा। इसे हम कहते हैं नॉक्टूरिया, अर्थात रात में यूरिनेशन के लिए जाना। ऐसे में कई बार आप में से लोग ऐसे भी होंगे जिनका बेड वेट हो जाता होगा, अर्थात कई बार यूरिनेशन इतना होता है, यूरिन इतनी प्रोड्यूस होती है कि आप वॉशरूम तक पहुंच ही नहीं पाते। हाँ, ऐसा ओल्ड एज में ज़्यादा होता है। जिन लोगों को diabetes है, पता है कि उन्हें शुगर है, मीठा नहीं खाना चाहिए, पर वो मीठा खाते हैं और परिणाम स्वरूप क्या होता है, उन्हें रात को यूरिनेशन ज़्यादा होता है, क्योंकि चूँकि एज की वजह से और भी समस्याएं होती हैं, जैसे उन्हें आर्थराइटिस हो सकती है, पैरों में दर्द हो सकता है या या बॉडी में वीकनेस हो सकती है, और वो यूरिनेशन के लिए समय पर नहीं जा पाते हैं और कई बार इस वजह से उनका बेड या कपड़े भी ख़राब हो जाते हैं। तो आप में से ऐसे लोग जिनको रात में यूरिनेशन की समस्या ज़्यादा हो रही है, कई बार वॉशरूम जाते हैं, उन्हें ध्यान देना चाहिए कि कहीं उनकी शुगर ज़्यादा तो नहीं है। तुरंत इस पर एक सही कदम उठाएं, अपने फैमिली फिजिशियन को मिलें, शुगर के टेस्ट कराएं, कि चेक करें कि कहीं आपकी blood sugar ज़्यादा तो नहीं है, और जो उचित कदम आपके द्वारा, आपके डॉक्टर द्वारा आपको बताए जाएं उन्हें उठाइए, स्वस्थ रहिए। वीडियो पसंद आ रही हो तभी लाइक कर दीजिए। आप में से बहुत सारे लोग जब सुबह सोकर उठते होंगे तो उनका तकिया या बेडशीट गीली होती होगी या आपको बहुत ज़्यादा पसीना आ रहा होगा। ये कभी-कभार हो तो कोई बात नहीं है, नॉर्मल है, नहीं तो कहीं कभी-कभार गर्मी की वजह से भी ऐसा हो जाता है। बट अगर ये समस्या आपके साथ फ्रीक्वेंटली हो रही है, आपका पिलो सुबह गीला मिल रहा है आपको उठने पर, आपकी बेडशीट गीली हो रही है, इसका मतलब ये है कि आपको कहीं ना कहीं पसीना बहुत ज़्यादा आ रहा है, तो आपको ये दिखाना चाहिए, क्योंकि 84% diabetic लोगों में ये देखा जाता है कि उन्हें ऐसी समस्या बहुत होती है। क्या होता है कि आपकी जो स्वेट ग्लैंड्स हैं वो ओवर एक्टिव हो जाती हैं एज ए मेटाबॉलिक डिसऑर्डर, क्योंकि जब आपको diabetes है, आपकी शुगर ज़्यादा है, तो आपका मेटाबॉलिज्म है तो वो गड़बड़ा जाएगा, जिस वजह से कहीं ना कहीं आपको पसीना भी ज़्यादा आएगा। ऐसे में आपको फ्रीक्वेंटली ये समस्या हो सकती है, ये शिकायत हो सकती है कि आपको स्वेटिंग ज़्यादा हो। कई बार इस समस्या को हाइपरहाइड्रोसिस भी कहा जाता है। तो आप में जिन्हें भी diabetes है या अगर आपको ऐसी समस्या हो रही है तो आपको शुगर हो सकती है, इसे चेक कराएं और सही स्टेप उठाएं। कोई समस्या लग रही है, कोई डाउट है, हमें कमेंट कर दें। आप में से बहुत सारे लोग जिन्हें शुगर हो रही है या, या फिर diabetic हैं या diabetes हो ही चुकी है, उनका सुबह सुबह गला बहुत सूख जाता होगा। अब जाहिर सी बात है, जैसा अभी हम कह रहे थे कि आपको क्योंकि एक्सेसिव blood sugar होगी तो किडनीज उसे फिल्टर करके बाहर निकालेंगी, यूरिनेशन ज़्यादा होगा, तो जाहिर सी बात है आप आप डिहाइड्रेटेड फील करेंगे, आपका गला एकदम चिपका हुआ मालूम पड़ेगा। तो ध्यान, ये बहुत ध्यान देने वाली बात है कि अगर आपका गला फ्रीक्वेंटली सूख रहा है, खासकर रात के वक्त या सुबह जब आप उठ रहे हैं, तो इस सिम्टम को नज़रअंदाज ना करें, इसको दिखाएं। कई बार क्या होता है, जो diabetic लोग हैं उनको नॉर्मल लोगों से कम सलाइवा प्रोड्यूस होता है मुंह में, जिस वजह से उनका गला सूख जाता है, ज़बान सूखी हुई होती है, मुँह सूखा हुआ रहता है। इसलिए आपको पानी खूब पीना चाहिए, जिससे आपकी बॉडी में हाइड्रेशन प्रॉपर रह सके, शरीर में पानी की कमी ना होने पाए, वरना मेटाबॉलिज्म संबंधित आपको और भी अन्य समस्याएं हो सकती हैं diabetes के अलावा। और ये तो आप सभी लोग जानते हैं कि diabetes अपने आप में एक मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है, एक सिंड्रोम है जो खुद तो कुछ नहीं करता, पर आपकी बॉडी में अन्य चीज़ों को बड़ा स्लो कर देता है। आपके चाहे आपका मेटाबॉलिज्म हो, आपका इम्यून सिस्टम हो, आपका ब्लड फ्लो हो, ब्लड आपकी अन्य कोई भी बॉडी का फंक्शन है वो स्लो हो सकता है, जिस वजह से आपको अन्य समस्याएं भी हो सकती हैं। आपको अगर ये जानना है कि इसमें आप डाइट चार्ट क्या बना सकते हैं, किस तरह से अपनी अपनी शुगर कंट्रोल कर सकते हैं, आप हमसे वन टू वन कंसल्टेशन भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको नीचे दिए गए डिटेल्स पर हमें संपर्क करना है। आपने कभी ये महसूस किया है कि रात में कोई बुक पढ़ते में या सेलफोन यूज़ करते में या कभी भी आपकी विजन जो है वो ब्लर हो जाती है, आपको साफ दिखाई नहीं पड़ता, ठीक से दिखाई नहीं पड़ता। हाँ, ये कभी कभार हो सकता है आपके अंधेरे में फ़ोन यूज़ करने की वजह से, बट ये नॉर्मल नहीं है, क्योंकि आपकी आई तो डिम लाइट में भी काम करने के लिए बनी है। पर अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है कि आपकी विजन रात को ब्लर हो रही है, आपका जो आराम का समय है उसमें खलल पड़ रहा है, आप चीज़ें देख नहीं पा रहे, बुक पढ़ नहीं पा रहे, तो हो सकता है कि आपको diabetic रेटिनोपैथी हो रही है और अर्थात आपकी जो आँख की ब्लड वेसल्स हैं या नर्व्स हैं उनमें ब्लॉकेज आ रहा हो, वो कमज़ोर हो रही हो, वो श्रिंक हो रही हो, सिकुड़ रही हो। इसीलिए ध्यान देने वाली बात है, आपको अपने आई स्पेशलिस्ट को आंखें दिखानी ही चाहिए और अपने फैमिली फिजिशियन से बात करें इस बारे में, टेस्ट करा के उचित उपाय इसके लिए करें जिससे आपकी आंखों की health भी अच्छी बनी रहे। क्योंकि diabetic रेटिनोपैथी में क्या होता है, आपकी विजन डिस्टॉर्ट हो जाती है, ब्लर हो जाती है, आपको कम दिखने लगता है और आपकी जो फील्ड ऑफ विजन है अर्थात आपका जो जो स्पैन है देखने का वो भी कम हो सकता है, सिकुड़ सकता है दायरा, जिससे आपको अपने डेली काम करने में समस्या हो सकती है, आपको रात में ड्राइव करने में समस्या हो सकती है। तो हम तो ये रिक्वेस्ट करेंगे कि for precaution, for safety reason, आप में से जिन्हें भी diabetes है, आंखों से संबंधित कोई समस्या हो रही है ज़्यादा, वो रात को ड्राइव करने से बचें और अपना ख्याल रखें। आपको आंखों की समस्या हाई बीपी की वजह से भी हो सकती है, कोई आर्टरी ब्लड वेसल रप्चर हो सकती है। इसलिए आपको अपना हाई बीपी कैसे कंट्रोल करना है जानना चाहते ही होंगे आप, तो उसके लिए ये वाला वीडियो जाकर देखें, इसका लिंक हमने आई कार्ड में ड्रॉप करा है खास आपके लिए। कई बार लोगों को खाना खाने के बाद भी भूख लगती है, उनकी क्रेविंग्स, हंगर रुकता ही नहीं, उन्हें ऐसा लगता है कि अभी तो पेट भरा ही नहीं, हम और भी कुछ खा लें। ये हो सकता है आपको हाई शुगर की वजह से या diabetes की वजह से। एक्चुअल में क्या होता है, जब किसी व्यक्ति को diabetes होती है तो उनकी बॉडी में इंसुलिन का जो कन्वर्जन है एनर्जी में, ग्लूकोज का जो कन्वर्जन है एनर्जी में, वो ठीक से हो नहीं पाता और ऐसा लगता है कि आपने कुछ खाया ही नहीं, आपके शरीर में ताकत ही नहीं है, तो उन्हें अनकंट्रोल्ड भूख लगती है, क्रेविंग्स होती हैं कई बार हम, और इसको हम हाइपरफेजिया कहते हैं या पॉलीफेजिया इसको नाम दिया जाता है। ऐसे लोग जिन्हें भूख बहुत ज़्यादा लगती है या खाना खाने के बाद भी वो एक, अर्थात एक मील लेने के बाद भी वो एक और मील ले सकते हैं, ये नॉर्मल नहीं है। हाँ, कभी कभार की बात अलग है कि आपने खाना खा लिया, रात को आप लेट तक जग के पढ़ रहे हैं या कोई काम कर रहे हैं, ऑफिस से कोई काम है, थोड़ा बहुत भूख लगा है आपको, थोड़ा मन करा कुछ खाने का, बट अगर ये फ्रीक्वेंसी ज़्यादा बढ़ रही है, आपको ऐसा कई बार होता है, कई रातों होता है कि आपको ज़्यादा भूख लग रही है, आपका आप भी कुछ खाने का मन कर रहा है या किसी ने कुछ ऑफर किया, खाना खाने के बाद आपने वो भी खा लिया, तो ये नॉर्मल नहीं है। आपको इसको इन्वेस्टिगेट कराना चाहिए और सही मेजर इसके लिए उठाने चाहिए। इस वीडियो को हर व्यक्ति को शेयर करिए, क्योंकि कहीं ना कहीं ऐसे लोग जिनकी शुगर बढ़ रही है उन्हें पता ही नहीं है कि वो किस तरफ जा रहे हैं, उनके लिए ये वीडियो बहुत काम का है। इन साइंस को जानकर वो निश्चित तौर पे ये पता कर सकते हैं कि कहीं उन्हें शुगर तो नहीं हो रही, वो प्री diabetic स्टेट में तो नहीं है। अब आपको अगर diabetes हो गई है तो आपको क्या करना है, देखिए, आपके फैमिली फिजिशियन तो आपको medicine देंगे ही देंगे diabetes को कंट्रोल करने के लिए, बट बट इसके अलावा भी कुछ चीज़ आपको करनी चाहिए। जैसे आपको अपनी डाइट को मैनेज करना चाहिए, एक अच्छा डाइट प्लान फॉलो करिए, आपको एक्सरसाइज करनी चाहिए जिससे आपकी बॉडी में जो भी एक्स्ट्रा कैलोरी है जो फैट के रूप में इकट्ठा हो सकती है वो नहीं हो, आपकी दिनचर्या अच्छी बनी रहे, क्योंकि diabetes की वजह से आपका मेटाबॉलिज्म भी बॉडी में स्लो हो जाता है। उसके लिए आप एक्सरसाइज करेंगे तो आपका मेटाबॉलिज्म भी एक अच्छे लेवल पर बना रहेगा। आपकी बॉडी में हार्मोन्स का, एंजाइम्स का सिक्रीशन कम हो सकता है, हैम्पर हो सकता है diabetes की वजह से, इसलिए अभी आपको एक्सरसाइज करनी चाहिए। आपको अपना एक रूटीन सेट करना चाहिए, इसमें आपका पानी पीना भी आता है, आपका खाना खाना भी आता है, यहाँ तक कि आपकी नींद तक आती है। आपको प्रॉपर नींद लेनी चाहिए, क्योंकि ये तो हमने पहले भी अपने वीडियोस में बताया और आप जानते भी होंगे, आपने पढ़ा भी होगा कि नींद कितनी आपके लिए इंपॉर्टेंट होती है। नींद एक ऐसा टाइम है जब आपकी बॉडी अपने आप को रिकवर करती है, डैमेज कंट्रोल मोड में जाती है। तो प्रॉपर नींद लीजिए, टाइम से सोइए, टाइम से उठिए, ये बहुत आवश्यक है। अपने खाने में जंक Food को अवॉइड करिए, फास्ट Food को अवॉइड करिए, तला भुना खाना अवॉइड करिए, वाइट चीज़ों को अवॉइड करिए। ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको आपको अवॉइड करना चाहिए, आपको healthy मील लेना चाहिए। साथ में अपने चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना चाहिए, इससे आने वाले अच्छे कंटेंट को आप समय से देख सकें, क्योंकि जब भी कंटेंट पब्लिश होगा तो आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाए, इसलिए आपको बेल आइकन अभी प्रेस कर देना है। और हाँ, आपके चैनल सब्सक्राइब करने से आपके इस चैनल के एक मिलियन सब्सक्राइबर्स जल्द से जल्द पूरे हो जाएंगे, इससे आपको और हमें दोनों को ही खुशी मिलेगी। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। रोज़ हमारे साथ नया कुछ सीखते रहिए, इससे आप healthy रह सकें, क्योंकि जब आप रहेंगे healthy तभी रहेगा ये healthy India. ये तो बात हो गई कि आपको diabetes पे क्या नहीं खाना चाहिए, बट diabetes के लिए कौन सा healthy Food है जो आप ले सकते हैं, जानने के लिए ये राइट वाला वीडियो देखिए। और ऐसी कौन सी दस healthy हैबिट्स हो सकती हैं, healthy tips हो सकते हैं आपके लिए जो आपको फ़ायदा करेंगे, उसके लिए ये लेफ्ट वाला वीडियो अभी देखें।